Spill the tea on your first kiss का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Spill the tea का अगर हम मतलब समझें तो इसका मतलब होता है जब कोई व्यक्ति किसी चीज़ के बारे में जानना चाहता है या ये कहना चाहता है कि हाँ हाँ इसके बारे में और बताओ या कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें बताओ, तो उसके लिए Spill the tea कहा जाता है। और उसके बाद ऑन your first kiss का मतलब कि आपके पहले किस के बारे में, यानी कि जब भी कोई आपकी रोमांटिक रिलेशनशिप जो है उसके बारे में और ज़्यादा जानना चाहता है कि कैसे आप अपने पार्टनर से मिले, कैसे आपका पहला किस हुआ, कैसे आपके रिलेशनशिप आगे बढ़ी, तो उसके बारे में जब कोई जानना चाहता है या आप वो चाहता है कि आप डिटेल में उसे बताएं, तो उसके लिए वो कहता है spill the tea on your first kiss, यानी कि spill the tea on your first kiss is a playful or informal way of asking someone to share details or stories about their first kiss. It's often used in a conversational or casual setting among friends when people want to hear amusing or nostalgic anecdotes about their experiences. Sharing stories about first kiss can be way to bond. तो जब भी कोई आपके फर्स्ट एक्सपीरियंस के बारे में कोई चीज़ें इस तरीके से पूछना चाहता है कोई आपका फ्रेंड, तो उसके लिए वो ऐसा कहता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।